Hey guys, welcome back to Zerosix Studypoint. और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके एसएससी जेई की लेटेस्ट रिक्रूटमेंट के बारे में। एसएससी ने आपकी लेटेस्ट रिक्रूटमेंट रिलीज कर दी है और इसमें इस बार आपके बहुत सारे चेंजेस आपको देखने के लिए मिले हैं। तो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को लास्ट तक देखो। जो आपका एग्जाम पैटर्न था वो आपका कंप्लीटली चेंज कर दिया गया है और उसी के साथ साथ आपका सिलेबस में भी थोड़ा बहुत हेर हेर फेर करी गई है। तो वो सारी चीज़ हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज़, आपका जो नोटिफिकेशन है वो 26 को रिलीज होना था और आपकी जो एग्जाम डेट है वो आपके अक्टूबर में होती है, तो ये तो हमको पहले से ही पता था। उसी के साथ साथ जो आपकी एमईएस और सीडब्ल्यूसी वाला जो मैटर था वो भी आपका रिजोल्व इसमें हो चुका है और आपकी जो वैकेंसीज हैं वो भी इस बार एक ही बार में आपको रिलीज कर दी गई है। जैसा कि एसएससी हर बार नहीं करता है, वो सिर्फ आपका नोटिफिकेशन निकालता है और आपका एग्जाम के बाद आपकी वैकेंसी डिटेल बताता है कि कितनी थी। लेकिन इस बार एसएससी ने ऐसा नहीं करा है और आपका इसने जो आपकी वैकेंसीज थी वो एक ही बार में इस बार बता दी हैं। जो इसमें आपकी टोटल वैकेंसीज हैं वो आपकी कुछ 1324 वैकेंसीज हैं सिविल, Mechanical और इलेक्ट्रिकल की मिला के, और हर बार की तरह सिविल की सबसे ज़्यादा है, फिर आपकी इलेक्ट्रिकल और Mechanical की हैं। ठीक है, तो इसमें आप अपनी वैकेंसी चार्ट में आप देख सकते हो कि आपकी कितनी वैकेंसीज हैं। उसके अकॉर्डिंग मैं नोटिफिकेशन का लिंक भी आपको नीचे प्रोवाइड करा दूंगा। जो इंपॉर्टेंट चेंजेस हैं उसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं और फॉर्म किस तरीके से फिल करना है उसके बारे में भी आपकी भी आज शाम तक वीडियो आपकी आ जाएगी कि आपको फॉर्म किस तरीके से फिल करना है, फॉर्म फिल करने में आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं, क्या-क्या गलतियां आपको नहीं करनी है, वो सारी चीज़ें तसल्ली से खुद भी पढ़, वीडियो देख लेना और खुद से भी नोटिफिकेशन को एक बार पढ़ लेना, उसी के बाद इसके लिए आपको अप्लाई करना है। ठीक है, इसमें आपकी जो डेट बताई गई है वो आपकी ये बताई गई है कि आपकी जो डेट है वो आपकी 1998 व्हाट एवर दैट इज, जो आपके ऊपर आपको बता दिया गया था कि आपकी इतनी एज होनी चाहिए, 30 ईयर्स, 32 ईयर्स आपके अलग-अलग डिपार्टमेंट्स के अकॉर्डिंग। ओके, और आपका एज रिलैक्सेशन जो होता है वो आपका एज रिलैक्सेशन हर बार की तरह वही रहेगा। 5 years for S C S T, OBC के लिए 3 ईयर्स, पीडब्ल्यूडी के लिए रिजर्व के लिए 10 ईयर्स, पीडब्ल्यूडी ओबीसी के लिए 13 और एस सी एस टी के लिए 15 ईयर्स। तो इसी तरीके से आपको ये चेक कर सकते हो। उसके बाद आता है आपका, फिर हम देख लेते हैं आपका नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका आता है इसमें सिलेबस और आपका एग्जाम पैटर्न। सिलेबस और आपका एग्जाम पैटर्न के बारे में डिस्कस कर लेते हैं ताकि आप देख सको कि क्या-क्या चेंजेस हुए हैं। सबसे पहली चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, उसमें चेंजेस ये हैं कि आपका जो पहला एक पेपर होता था कन्वेंशनल, वो अब आपका नहीं होगा और उसमें आपका ये भी आपका सीबीई होगा। आप देख सकते हो कि पेपर 1 ये इसमें आपके दो, तीन, तीन सब्जेक्ट आते थे। फर्स्ट आपका जनरल अवेयरनेस, जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग, आपके जनरल अवेयरनेस और आपका थर्ड सेकंड पार्ट होता था, इन दोनों में से एक आपका टेक्निकल होता था। ठीक है, हन-, 50 क्वेश्चन आपके रीजनिंग के आते थे, 50 क्वेश्चन आपके जनरल अवेयरनेस के आते थे, 100 क्वेश्चन आपके इंजीनियरिंग के आते थे, आपके पर्टिकुलर ब्रांच से, सिविल की हो या सिविल से, इलेक्ट्रिकल के इलेक्ट्रिकल से, Mechanical के Mechanical से। ठीक है, आपका 2 घंटे का इसमें आपका टाइम होता था। इसमें इस बार आपकी जो ड्यूरेशन है वो आपका 2 घंटा 40 मिनट कर दी गई है।
नहीं कर नहीं कर दी गई है, लेकिन ये स्पेशल कैंडिडेट्स के लिए टू, जो नॉर्मल कैंडिडेट्स हैं उनके लिए टू आवर्स और जो पैरा नाइनटीन और नाइन पॉइंट टू, नाइन पॉइंट थ्री के अकॉर्डिंग है उनके लिए टू पॉइंट फोर आवर्स। ओके, <clears throat> दो घंटे चालीस मिनट। जो पेपर टू है आपका वो भी आपका सीबीई ही कर दिया गया है, कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन। तो आपका कोई वो नहीं होगा, रिटन टेस्ट नहीं होगा अभी, ये भी आपका कंप्यूटर बेस्ड होगा। इसमें भी आपके तीन पार्ट होंगे, इलेक्ट्रिकल, Mechanical, सिविल। और इसमें आपकी एक चीज इस बार और करी गई है, वो भी बहुत बड़ा चेंज है, वो आप गल, गलती नहीं कर देना वरना आपका पूरा पेपर कैंसिल हो जाएगा। वो मैं आपको बताता हूँ अभी आगे क्या है, ठीक है। तो जो सेकंड पेपर होगा उसमें आपके सौ क्वेश्चन होंगे तीन सौ मार्क्स के लिए, और आपकी इसमें नेगेटिव मार्किंग भी इस बार चेंज करी गई है। नेगेटिव मार्किंग पहले आपकी पॉइंट टू फाइव की होती थी, लेकिन इस बार आपकी जो मार्किंग है वो आपकी वन बाय थर्ड की है, तो पॉइंट थ्री थ्री आपके कुछ मार्क्स कटेंगे एक क्वेश्चन गलत होने पर। पहले आप तुक्का लगा देते थे, अगर आपने सभी में भी तुक्का लगा दिया था तो आपके मार्क्स हमेशा पॉजिटिव में ही जाते थे, ठीक है। जब आपकी जो नेगेटिव मार्किंग होती है, जब आपकी पॉइंट टू फाइव होती है, अगर आप सौ क्वेश्चन को ऑन एन एवरेज भी अगर वो करते हो कि आप लाइन से उसमें कुछ भी मार्क करते चले जाओ तो आपकी मार्किंग कभी भी नेगेटिव में नहीं जाएगी, कभी भी हंड्रेड से नीचे मार्क्स नहीं जाएंगे अगर आपकी पॉइंट टू फाइव होती है तो, ठीक है। लेकिन अगर आपकी मार्किंग पॉइंट थ्री थ्री होती है नेगेटिव में, तो आपकी जो मार्क्स हैं वो हमेशा नेगेटिव में बहुत ज्यादा जा सकते हैं, जा सकते नहीं, जाते ही हैं। तो इस चीज का ध्यान रखना है कि अब तो बिल्कुल भी आपको तुक्के नहीं मारने हैं, जो आता है उसी पे टिक करना है, जो नहीं आता है उसको टिक नहीं करना है, ठीक है। इसमें अब आपकी एक चीज बताई गई है कि the candidate will be required to attempt general engineering part A B C in paper one and paper two, ठीक है, which has been selected by them on the basis of their education qualification in an in an online application form. In other words, the candidate appearing for the post of junior engineer civil are required to attempt part A. तो एक चीज बता देता हूं, इस बार जो आपका सीबीई होगा, तो जब आपका पहले होता था तो उसमें जब Mechanical वाले स्टूडेंट्स हैं तो सभी स्टूडेंट्स आसपास के जो होते थे वो आपके Mechanical वाले ही बैठे होते थे, लेकिन इस बार ऐसा नहीं होगा। जो भी आपके आसपास के स्टूडेंट्स होंगे वो आपके किसी भी ब्रांच से होते हो, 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 हो सकते हैं, क्योंकि इन्होंने क्लियरली यहाँ पे बताया कि जब आपका स्क्रीन पे आपका टेस्ट आएगा तो वहां पर आपको तीन पार्ट दिखाई दे रहे होंगे, part A, part B, part C, ठीक है। मैं आपको आगे दिखा देता हूँ। Civil for the post of in uh, in the candidate appearing for the post of junior engineer civil are required to attempt part A civil and elect, uh, structural of paper one and paper two, and the candidate appearing for the post of junior engineer electrical are required to pay, attempt paper B, ठीक है।
For electrical and the candidate appearing for the post of junior engineer mechanical are required to attempt C. तो पार्ट सी आपको अटेम्प्ट करना होगा of paper 1 and paper 2, failing which the failing which the which their candidate uh, candidature will be rejected. तो अगर आप गलती से आप, आप Mechanical के और आप पार्ट बी सेलेक्ट कर देते हो इलेक्ट्रिकल वाला, तो आपका जो पेपर है जो आपके स्क्रीन पे सीबीई पर आएगा वो आपका इलेक्ट्रिकल वाला आएगा। तो यहाँ पर आपको गलती नहीं करनी है। जब आप पेपर को अटेम्प्ट करोगे तो आपको इस चीज को ध्यान देना है। अगर आप Mechanical के हो तो आपको सिर्फ Mechanical का सी सेलेक्ट करना है, सिविल के हो तो आपको ए सेलेक्ट करना है, इलेक्ट्रिकल के हो तो बी सेलेक्ट करना है, ठीक है। इस बार आपके बराबर वाला इलेक्ट्रिकल वाला स्टूडेंट्स भी हो सकता है और आपके लेफ्ट, लेफ्ट वाला इलेक्ट्रिकल, राइट वाला सिविल, कोई भी कहीं भी हो सकता है। एक पर्टिकुलर ब्रांच के अकॉर्डिंग इस बार आपका पेपर या फिर आपका जो सेंटर है वो नहीं होगा, ठीक है। तो इस चीज का ध्यान रखना। एक ही दिन में सभी ब्रांचेस के पेपर होंगे, बल्कि पहले आपके अलग-अलग भी होते थे कि डे वाइज आज इलेक्ट्रिकल का है तो कल Mechanical का है, इस तरीके से आपके पहले पेपर होते थे। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, एक ही दिन में आपके सभी ब्रांचेस के अलग-अलग सेंटर, सेम सेंटर पे सभी बच्चों का होगा। आई थिंक आपको ये चीज समझ में आ गई होगी। Paper 1 and paper will consist of objective type of multiple questions only. दो आप देख सकते हो कि दोनों पेपर में आपके एमसीक्यू ही आएंगे। The question will be on both set Hindi and English. जो आपके पेपर होंगे वो दोनों हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में आपको अवेलेबल होंगे, ठीक है। इस वीडियो को अगर आप अभी तक देख रहे हो तो प्लीज सबसे पहले तो लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब अभी के अभी कर लो, ओके। और फिर है आपका ये नेगेटिव मार्किंग वाला point. Questions in both the papers will be objective MCQs. Question will be set in Hindi and English part 1 2 3 of the paper. There will be a negative marking equal to 1/3 of the mark allocated to the question of each wrong answer in paper 1 and paper 2. तो दोनों पेपर में ही आपकी 0.33 की नेगेटिव मार्किंग है, सो मेक श्योर कि आप कोई गलती ना करो। Candidates are allowed to bring their own slide rule, calculator, logarithm, steam table for paper 2 only. They are not allowed using such things in paper 1. तो पेपर 1 में आपको ये सारी चीजें अलाउड नहीं होंगी। आपकी जो इसमें एप्लीकेशन फॉर्म होगी वो आपकी यही होगी, टेंटेटिव आंसर की for the paper will be placed on the website. Candidate may go through the answer key and submit the online representation if any the age limit given, commission of the 100 rupee per question. Okay, तो ये तो वो है कि अगर आपको कोई क्वेश्चन लगता है कि uh, जो सेंटर है उसने वो गलत चेक करा है तो आप उसके लिए 100 रुपीज की पेमेंट करके उसको चैलेंज कर सकते हो। ये वो सारी चीजें बताई गई हैं, ये सारी चीजों की अभी आपको जरूरत नहीं है। ये आपका सिलेबस है, ठीक है। सिलेबस के बारे में एक कंप्लीट डिटेल वीडियो भी बता दूंगा और आपकी कौन कौन सी बुक्स इंपॉर्टेंट होंगी, कहाँ से आप ये सारी चीजें पढ़ सकते हो, वो सारी चीजें भी। <clears throat> तो ये वाला जो आपका सिलेबस है ये तो आपका टायर 1 का है और आपके रीजनिंग में कुछ टॉपिक्स हटाए गए हैं और कुछ टॉपिक्स इसमें यहाँ पे ऐड करे गए हैं। रीजनिंग का जो लेवल है वो थोड़ा सा हार्ड कर दिया गया है as compare to previous one. तो हम यहाँ पे आपकी रीजनिंग की जनरल अवेयरनेस की क्लासेस शुरू करेंगे और अगर आपको पढ़नी है तो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब सबसे पहले अभी के अभी कर लो।
फिर आता है आपका सिविल का, ये टायर वन का सिलेबस है, ये टायर टू का सिलेबस है, और फिर ये आपका टायर टू का ये वाला आपका सिलेबस है पेपर टू के लिए। इसमें आपका थोड़ा डिटेल में बताया गया है कि इस, इस टॉपिक से पूछा जाएगा, और जो पेपर वन होगा वो थोड़ा ईजी होगा as compare to paper two, जैसे आपका आरआरबी में होता है, ठीक है। लेकिन इतना भी डिफिकल्ट नहीं होगा आपकी पेपर। अगर आप प्रिपरेशन अपनी टायर वन और टायर टू की एक ही साथ करो, मतलब जो भी आप पढ़ते जा रहे हो वो बिल्कुल बेसिक से एडवांस लेवल तक पढ़ते जाओ। ऐसा नहीं कि मैं टायर वन की प्रिपरेशन अलग से करूंगा, टायर टू की प्रिपरेशन अलग से करूंगा, ऐसा कभी नहीं करते हैं। और आपके दोनों में एमसीक्यू क्वेश्चन ही आएंगे, तो आपको सिर्फ एमसीक्यू प्रैक्टिस पे ज्यादा ध्यान लगाना है, और बाकी सारी जो चीजें होंगी वो सभी मैं आपको बता दूंगा कि किस किस तरीके से करनी है सभी ब्रांचेस के लिए, ठीक है। तो ये तो आपकी मेन चीज हो गई, आपका ये सारे जो भी चेंजेस हैं वो सभी अभी हमने आपको बता दिए हैं। फॉर्म फिल किस तरीके से करना है, क्या इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं, फॉर्म फिल करते वक्त क्या गलतियां नहीं करनी है, वो सारी वीडियोस आपकी चैनल पर अवेलेबल हो जाएंगी within two to three days, ठीक है। मैं ट्राई करूंगा कि आपकी how to fill a form वाली जो वीडियो है वो आज शाम तक या कल सुबह तक मैं आपको पोस्ट करके प्रोवाइड करा दूं, ओके। तो कोई गलती मत करना। और उसी के साथ अभी जो वीडियो है उसमें आगे मैं आपको एक कोर्स के बारे में बता देता हूँ। हमने अपना खुद का एक एमसीक्यू कोर्स लॉन्च किया था, तो उसको आप यूज कर सकते हो अपनी प्रिपरेशन के लिए। सो, अगर आप मैकेनिकल या Civil Engineering के स्टूडेंट, सिविल मैकेनिकल या Civil Engineering के स्टूडेंट हो, तो हमने आपके दो कोर्सेज लॉन्च करे थे, एक all in one mechanical engineering MCQ course और दूसरा है आपका all in one civil engineering MCQs course, ठीक है। तो इस कोर्स में आपका क्या है, सबसे पहली चीज इसमें आपके दोनों कोर्सेज में आपके फिफ्टीन फिफ्टीन थाउजेंड प्लस क्वेश्चंस हैं कि हर एक सब्जेक्ट के कम से कम एक हजार प्लस क्वेश्चंस आपको हर सब्जेक्ट के दिए गए हैं, subject wise, topic wise. Previous year questions भी हमने उसमें डाले हैं। आपकी जो मेन बुक्स डिप्लोमा वाली बुक्स हो गई, आपकी ग्रेजुएशन वाली बुक्स हो गई, या फिर आपके प्रीवियस ईयर पेपर्स हो गए, ना ही कि सिर्फ एसएससी जेई बल्कि आपके जितने भी एग्जाम्स होते हैं, चाहे वो आपका आरआरबी जेई हो, डीएमआरसी हो, डीआरडीओ हो, इसरो हो, ठीक है, जितने भी आपके स्टेट पीएसयू होते हैं, UP triple S C JE, LMRC, NPCIL, IOCL, whole, UPRVUNL JE, जितने भी आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होते हैं वहां से हमने सेलेक्ट करके उनको कैटेगराइज करके उनको टॉपिक वाइज में कन्वर्ट करके बहुत मेहनत से इस कोर्स को बनाया है, सब्जेक्ट वाइज बनाया है, और ये हमारा अवेलेबल है आपके Zerosix Studypoint app पर। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाके आप इसको चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। और आज की डेट में मैं आपको यहाँ पे एक स्पेशल कोड भी प्रोवाइड करा दूंगा जो कि काफी ज्यादा अफोर्डेबल प्राइसेस पर है, तो ठीक है। तो Zerosix Studypoint पे अवेलेबल है ऐप को, आप डाउनलोड करके इसको चेकआउट कर सकते हैं। कोर्स के बारे में बता देता हूँ, इसकी जो लैंग्वेज है सबसे पहले सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश है, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज है। तो जो हिंदी वाले स्टूडेंट्स हैं वो डाउनलोड भी ना करें आप, मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा। आपके लिए मैं अदर बुक्स बता दूंगा फ्यूचर वीडियोस में, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो इसकी जो लैंग्वेज है वो इंग्लिश है। सेकेंड है आपका इसमें, ये आपका एमसीक्यू बेस्ड कोर्स है, जैसे आपका सीबीई एग्जाम होगा ना, ठीक है, सीबीई कंप्यूटर बेस्ड है, सेम टू सेम ये उसी पैटर्न पर आपका पूरा बनाया गया है। आप ऐप को डाउनलोड करिए, वहां पे जाके कोर्स को चेकआउट करिए। इसमें आपकी नेगेटिव मार्किंग भी दी गई है कि नेगेटिव मार्किंग आपकी किस तरीके से होगी, क्वेश्चंस में आपका इस, इस तरीके से डिडक्ट होंगे मार्क्स, वो सारी चीजें इसमें आपको दिखाई गई हैं। तो आपको हेल्प करेगा अपनी परफॉर्मेंस को इंप्रूव करने में। हर एक क्वेश्चन का आपको ये आपके ना कि सिर्फ एसएससी जेई बल्कि जितने भी आपके एग्जाम्स होते हैं, जितने भी आपके एई और जेई के एग्जाम्स होते हैं, चाहे वो आपका आरआरबी हो, RRB JE, GATE, IES, PSU, SSC JE, UP triple SC JE, DRDO, ISRO, LMRC, DMRC, उन सभी के लिए यूजफुल है। और इसमें हमने अभी तक आपके दोनों में four to five subjects, four to five subjects दोनों में ऐड कर दिए हैं। कल सुबह तक हम इसमें आपका एक एक सब्जेक्ट और भी ऐड कर देंगे और आपके जो बाकी के रेस्ट ऑफ द सब्जेक्ट्स होंगे वो भी हम आपके ऐड करते चले जाएंगे हर टेन टू ट्वेल्व डेज के गैप के बाद, ठीक है। उसी के साथ साथ इसका जो प्राइसेस अभी तक था वो आपका फिफ्टीन हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज था, लेकिन अब आप इसको सिर्फ ग्रैब कर सकते हो ओनली एट रुपीज इलेवन हंड्रेड। आपको कूपन कोड यूज करना होगा। इसमें जो आपका कूपन कोड है वो है आपका S S C J E four fifty, ये आपका फिफ्टीन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज का कोर्स है। जैसे ही आप इस कूपन कोड को अप्लाई करोगे आपका जो प्राइस है वो सिर्फ और सिर्फ इलेवन हंड्रेड रुपीज हो जाएगा। और आपका ये जो कूपन कोड है सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट थ्री हंड्रेड स्टूडेंट्स के लिए ही वैलिड है। और मैं आपको सजेस्ट करूंगा पहले आप जाना, इसमें आपके दो से तीन जो टेस्ट है, मतलब कोर्स को ओपन करोगे उसमें जो दो से तीन जो टेस्ट है उसी तरीके का आपका पूरा कोर्स है, वो आपको फ्री टेस्ट है, उनको जाके अटेम्प्ट करिए, आपको अच्छा लगता है तो ही आप इसको बाय करिए। ये एक तरीके से आपकी डिजिटल एमसीक्यू बुक है, ठीक है, जिसमें आप डेली एग्जाम वाली फीलिंग को ले सकते हो, उसको फील कर सकते हो और एक रियल एग्जाम की तरह हर दिन अपनी प्रैक्टिस कर सकते हो। जब आप एग्जाम की तरह प्रैक्टिस करोगे तो आपके लिए एग्जाम को अटेम्प्ट करना काफी ज्यादा ईजी हो जाएगा। और भी बाकी जो आपकी वीडियोस हैं, अगर आपको कोई डिमांडेड वीडियो चाहिए किसी टॉपिक पर तो वो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, वो भी मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। और क्लासेस वाले, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स वाली सारी वीडियोस तो चैनल पर आती ही रहेंगी, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, take care and all the best.